students के लिए amazing facts in Hindi about world दिए गए हैं। पेरिस में वहां की जनसंख्या से ज्यादा संख्या वहां के कुत्तों की है। शतरंज का आविष्कार भारत में हुआ और ये दुनिया का सबसे ज्यादा दिमाग की कसरत कराने वाला खेल है। डॉल्फिन मछली अपनी एक आंख खुली रखकर भी सो सकती है। दुनिया में लगभग 11 प्रतिशत लोग अपने बाएं हाथ का इस्तेमाल करते हैं। व्यक्ति को खाने में स्वाद तब आता है जब उसके खाने के साथ सलाइवा मिलता है। लेटर ई अंग्रेजी भाषा का सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाला लेटर है। मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी उसके कान में होती है। व्यक्ति एक दिन में जितनी बार अपनी पलकें झपकाता है वो कम से कम आधे घंटे आंख बंद होने के बराबर होता है। उमंगोट नदी को भारत की सबसे साफ नदी कहा जाता है। दुनिया में ऑस्ट्रेलिया पहला ऐसा देश है जिसने प्लास्टिक के नोटों की शुरुआत की। भारत में पहला आधार कार्ड एक मराठी महिला रंजना सोनवने का 2009 में बना था। प्लास्टिक सर्जरी का आविष्कार भारत में हुआ था। दुनिया के सबसे पहले कैमरे से फोटो खींचने के लिए आठ घंटे तक कैमरे के आगे बैठना पड़ता था। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थान प्रशांत महासागर में मारियाना ट्रेंच है। यह छत्तीस हजार दो सौ एक फीट ग्यारह हजार चौंतीस मीटर गहरा है। वह लगभग सात मील है। दुनिया की सबसे लंबी नदी नील नदी है, जिसकी लंबाई छह हजार आठ सौ तिरपन किलोमीटर है। इसके जल संसाधनों को 11 देशों द्वारा भी साझा किया जाता है। सबसे अधिक रंगों वाला राष्ट्रीय ध्वज बेलीज 1981 है, जिसमें 12 रंग हैं। पहला हैंडहोल्ड मोबाइल फोन कॉल 3 अप्रैल 1973 को एनवाईसी में किया गया था। अमेरिकी क्रांति 1765 से सत्रह फ्रांसीसी क्रांति सत्रह से 1799 से पहले हुई थी। एंग्लो-ज़ांज़ीबार युद्ध 1896 अब तक का सबसे छोटा युद्ध था, केवल 38 मिनट तक चला। प्रिंटिंग प्रेस, जिसने सूचनाओं के आदान प्रदान में क्रांति ला दी, का आविष्कार गुटेनबर्ग ने वर्ष 1440 के आसपास किया था। मिस्र को दुनिया के सबसे पुराने देश के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इसका इतिहास 3100 ईसा पूर्व का है। टिम बर्नर्स-ली ने 1990 में पहला web browser, world wide web, बनाया।
2019 में वैज्ञानिकों ने सुलावेसी नामक इंडोनेशियाई द्वीप पर दुनिया की सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति की खोज की। इसका निर्माण चवालीस हजार वर्ष पूर्व हुआ था। लियोनार्डो दा विंची की सैल्वेटर मुंडी दुनिया की सबसे महंगी पेंटिंग है, जिसकी कीमत 450.3 एम है। एवेंजर्स एंडगेम दो डॉट सात बी से अधिक की कमाई के साथ अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म है। 2023 में दुनिया की सबसे धनी कंपनी एप्पल थी। भारत के गुजरात में स्थित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी दुनिया में सबसे ऊंची है, जिसकी ऊंचाई पाँच सौ उनासी फीट एक सौ बयासी मीटर है। नोट, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी तुलनात्मक रूप से तिरानवे मीटर है। सूर्यास्त केवल इसलिए होता है क्योंकि पृथ्वी का वायुमंडल प्रकाश के लिए एक प्रिज्म के रूप में कार्य करता है। वैज्ञानिक भाषा में इसे प्रकीर्णन कहते हैं। वायुमंडल में अणु और कण, जो सूर्यास्त के समय अधिक संख्या में होते हैं, आपकी आंखों से छोटी तरंगदैर्ध्य बैंगनी और नीली रोशनी को दूर बिखेरते हैं, ताकि हम स्पेक्ट्रम पर अन्य रंग, जैसे पीला और नारंगी, देख सकें। जब आप गूगल सर्च करते हैं तो शून्य दशमलव दो सेकंड में उत्तर खोजने के लिए एक हजार कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। दुनिया में लगभग पाँच अरब इंटरनेट उपयोगकर्ता हैं। 2010 में गूगल ने यह पता लगाने की कोशिश की कि दुनिया में कितनी किताबें हैं। उनका अनुमान है कि इनकी संख्या लगभग एक सौ तीस शून्य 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 है। बाघ की दहाड़ दो मील दूर तक सुनी जा सकती है। पृथ्वी सूर्य से एक सौ सैंतालीस दशमलव दो मिलियन किलोमीटर दूर है और यह लगभग चार दशमलव पाँच अरब वर्ष पुरानी है। क्यूबा और उत्तर कोरिया ऐसे देश हैं जहां कोका कोला की खरीदी नहीं होती। वाशिंगटन राज्य में माइक्रोसॉफ्ट के मुख्यालय में दुनिया का सबसे शांत कमरा है। जापान को दुनिया का सबसे अधिक भूकंप ग्रस्त देश माना जाता है, अमेरिकी भूवैज्ञानिकों के शोध के अनुसार।